नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन किया जाता है, General Awareness का पूरा क्वेश्चन यहाँ पर करवाया जाता है। आप लोगों को General Awareness में जो है कॉन्फिडेंट फील करवाया जाता है, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। आज हम जो पेपर लेकर आए हैं वो है SSC GD का पेपर 2021 का। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, 17 नवंबर 2021 का सेकंड शिफ्ट का पेपर है। इससे पहले के पेपर जो है डिस्कस कर चुके हैं, तो उसको आराम से देखिएगा। तो पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और आपके पास कोई भी एग्जाम का question paper होता है तो gkaffairs25@gmail.com पे ज़रूर भेजिए। तो देखिए, 63 शिफ्ट में पेपर हुआ था SSC GD 2021 का। तो यहाँ पर पाँचवा शिफ्ट का हम पेपर लेकर आए हैं। तो जो ग्रीन हो रहा है वो पेपर जो है कवर हो चुका है, बाकी धीरे धीरे करके सारी शिफ्ट का पेपर यहाँ पर करवाया जाएगा। तो देखिए, क्वेश्चन है कि राजनीतिज्ञ लेखक एम वीरप्पा मोइली को उनकी किस काव्य रचना श्री बाहुबली अहिंसा दिग्विजयम, यानी कि उनके एक काव्य रचना है, क्या है नाम, तो श्री बाहुबली अहिंसा दिग्विजयम के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। तो कन्नड़ भाषा की काव्य है, तो ध्यान रखिएगा, कन्नड़ भाषा की काव्य है श्री बाहुबली अहिंसा दिग्विजयम। तो राजनीतिज्ञ लेखक एम वीरप्पा मोइली को इन्हीं काव्य संग्रह के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 मिला है। अब देखिए, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन वन्यजीव अभयारण्य, यानी कि विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सैंक्चुरी जो है कहाँ पर स्थित है, तो बिहार में तो लोकेटेड है, लेकिन बिहार स्पेसिफिक अगर पूछा जाए कि कहाँ पर है तो भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और गंगा रिवर में ही यहाँ पर आपको देखने को मिलता है भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में, इस तरह से गंगेटिक डॉल्फिन। अब देखिए, भारत में हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम जो है कब का है, तो 1956 का है। तो 1956 का हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम है, जिसमें कि ज्येष्ठाधिकार के नियम को समाप्त कर दिया गया है। तो ज्येष्ठाधिकार यानी कि जो बड़े हैं उनके अधिकार को यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 का है। अब देखिए, क्वेश्चन है कि भारतीय व्यापारियों और उद्योगपतियों द्वारा अपने व्यापारिक हितों को एक साझा मंच पर लाने के लिए भारतीय औद्योगिक और वाणिज्यिक कांग्रेस का गठन किस वर्ष किया गया, तो 1920 में किया गया, जब जो है इंडिया में जो है असहयोग आंदोलन गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया। उसी वर्ष जो है भारतीय औद्योगिक और वाणिज्यिक कांग्रेस का गठन किया गया। किस लिए, तो भारतीय व्यापारियों और उद्योगपतियों के जो है हितों की रक्षा करने के लिए। अब देखिए, सुतीर्थ मुखर्जी एक भारतीय खिलाड़ी हैं, ये किस खेल से संबंधित है, तो जैसा कि आप देख रहे होंगे इनके हाथ में एक जो है टेनिस पकड़े हुए हैं, टेनिस का जो यहाँ पर टेबल टेनिस का जो रैक रैकेट है पकड़े हुए हैं। तो इस तरह से देख पा रहे होंगे सुतीर्था मुखर्जी टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं और ये बॉल देखने को मिल रहा है। तो ये कहाँ से हैं? तो वेस्ट बंगाल से हैं। तो कभी स्टेट का नाम भी पूछ लिया जाता है। तो सुतीर्थ मुखर्जी एक भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं जो कि पश्चिम बंगाल से हैं। अब देखिए थार के रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो थार की जो रेगिस्तान है वो भारत के बेसिकली जो है राजस्थान राज्य में फैला हुआ है, कुछ जो है गुजरात में है लेकिन राजस्थान मेनली है। तो वहाँ पर जो है लूनी नदी है, यानी कि जो रे-, थार रेगिस्तान है उसकी सबसे लंबी नदी है लूनी है। अब देखिए क्वेश्चन है कि दिसंबर 2020 में विराट कोहली को कौन सा पुरस्कार मिला था? तो ICC men's ODI cricketer of the decade का पुरस्कार विराट कोहली को मिला था, यानी कि 10 साल का इनको बेहतरीन प्रदर्शन के लिए ICC men's ODI cricketer of the decade का पुरस्कार दिसंबर 2020 में दिया गया था। अब देखिए कौन यहाँ मंगलुरु स्थित मंदिर है जो कि भगवान शिव के अवतार को समर्पित है? तो कादरी मंजूनाथ मंदिर है जो कि मंगलुरु में स्थित है, कर्नाटक के जो मंगलुरु शहर है वहाँ पर स्थित है, जो कि भगवान शिव के एक अवतार के रूप में पूजा होती है, कादरी मंजूनाथ मंदिर। क्वेश्चन है कि यस बैंक के संस्थापक कौन है? तो सबसे पहले जान लीजिए कि यस बैंक का फॉर्मेशन यहाँ पर 2004 में हुआ था, तो और राणा कपूर के द्वारा हुआ था। इसके अभी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो मुंबई महाराष्ट्र में है, जबकि सुनील मेहता चेयरमैन है और प्रशांत कुमार अभी एमडी एंड सीईओ हैं। सुनील मेहता अभी यस बैंक के चेयरमैन हैं, राणा कपूर के द्वारा इन फॉर्मेशन किया गया था, यानी कि संस्थापक कौन है? तो राणा कपूर हैं। तो राणा कपूर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर गलत पूछा गया है? तो ये जरूर पढ़िए, सही पूछा जा रहा है या फिर गलत पूछा जा रहा है। तो गलत पूछा जा रहा है। तो देखिए आमाशय से भोजन छोटी आंत में प्रवेश करता है। जी ये बिल्कुल सही है कि आमाशय से भोजन जो है छोटी आंत में प्रवेश करता है। उसके देखिए भोजन ग्रास नली के माध्यम से आमाशय में प्रवेश करता है, यानी कि भोजन जो ग्रास नली से जो है यानी कि इसोफेगस से के माध्यम से आमाशय में प्रवेश करता है, आमाशय से छोटी आंत में प्रवेश करता है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन जो है छोटी आंत में ही हो जाता है। तो बायोलॉजी का देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन जो है छोटी आंत में ही हो जाती है, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में हो जाती है। लेकिन एक लार में सलाइवरी लाइपेज नामक एक एंजाइम होता है जो स्टार्च को सरल शर्करा में विघटित करता है। ये बिल्कुल एक गलत है, तो यही स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत है। अब देखिए कौन सा इसमें किसमें जो है स्वतंत्र अवध वंश की नींव रखी थी? तो सआदत खान ने जो है स्वतंत्र अवध वंश की जो है नींव रखी थी, ध्यान रखिएगा सआदत खान।
अब देखिए नवंबर 2020 में किसे बिहार विधानसभा का अध्यक्ष चुन लिया गया था? तो देखिए 2020 में के अक्टूबर नवंबर महीने में बिहार में इलेक्शन हुआ था 243 सीटों पे, जहां पर जो है गठबंधन सरकार चल रही थी पहले बीजेपी और जदयू की, लेकिन अब जो है जदयू और आरजेडी की चल रही है। तो इसमें अध्यक्ष चुना गया था विजय कुमार सिन्हा को, तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। संविधान की प्रस्तावना में इनमें से कौन सा शब्द भारत को पूर्ण राजनीतिक स्वतंत्रता और सर्वोच्च शक्ति वाले देश के रूप में करता है? तो संप्रभु है, यानी कि सोवरेन कंट्री है। तो सोवरेन कंट्री जो है वो संप्रभु है, जिसमें भारत को पूर्ण राजनीतिक स्वतंत्र, यानी हम किसके साथ क्या संबंध रखें वो हम पे निर्भर करता है, यानी कि अपने भारत देश पे निर्भर करता है। हमको कोई जैसे अमेरिका, चाइना, रसिया, ये सब जो है अपने अंदर नहीं रख सकती है अंडर कि वो किस तरह से जो है उनको कर सकते हैं। तो भारत जो है यानी कि एक सोवरेन कंट्री है, संप्रभु देश है। कुतुब मीनार के पांचवें तल का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान किया गया था? तो देखिए फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जो है यानी कि कुतुब मीनार का नींव यानी कि बनाने का जो काम स्टार्ट किए थे वो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया था, लेकिन जो पांचवें तल का निर्माण किया गया वो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किया गया था। देखिए one nation one tax one market के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भारत में कौन सा पेश किया गया था? तो जीएसटी, जिसको गुड्स एंड सर्विस टैक्स बोलते हैं, हिंदी में वस्तु एवं सेवा कर है, इसको जो है लागू किया गया था 1 जुलाई 2017 को, जिसके तहत एक सपना देखा गया था कि one nation one tax one market होगा। The Commonwealth of cricket, a life long love affair with most subtle and sophisticated game known to humankind, एक एक पुस्तक है, इनके लेखक हैं रामचंद्र गुहा। ध्यान रखिएगा, the Commonwealth of the cricket, a life long love affair with the most subtle and sophisticated game known to the humankind, ये रामचंद्र गुहा के पुस्तक हैं। नवंबर 2020 में सब्जियों और फूलों के लिए Indo Dutch centre of excellence क्या बना था? इंडो डच, डच जो है नीदरलैंड के लोगों को बोलते हैं, तो यानी कि भारत और नीदरलैंड के बीच में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो है किस राज्य में खोला गया? तो केरल में खोला गया था नवंबर 2020 में, जिसमें फलों और सब्जियों को जो है यहाँ पर रखा जाएगा, तो इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो एनीमिया रोग जो है हीमोग्लोबिन की कमी से होता है। अब देखिए स्वाद संबंधी अभी ग्राहक मानव शरीर के किस अंग में होते हैं? तो जीभ से जो है यहाँ पर स्वाद का पता चलता है, तो ध्यान रखिएगा स्वाद संबंधी जो अभिग्राहक है वो जीभ को माना जाता है। भारत के कुछ हिस्से में किसान जो है किसकी पूजा करके पोला त्यौहार मनाते हैं? तो पोला त्यौहार जो है बैल की पूजा करके जो है मनाते हैं। ध्यान रखिएगा कि भारत के बहुत सारे हिस्से में जो है किसान लोग बैल की पूजा करते हैं और इस तरह से पोला त्यौहार मनाते हैं, पोला।
अब देखिए कौन सा इसमें अगस्त 2021 को भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के रूप में शपथ लेने वाली महिला न्यायाधीशों में शामिल नहीं थी? तो देखिए बेला एम त्रिवेदी थी, जस्टिस बीबी नागरत्ना थी, जस्टिस हिमा कोहली थी, जबकि इंदिरा बनर्जी तो यहाँ पर आपको पहले से ही थी। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि ये तीनों जो है शामिल थी इकतीस अगस्त 2021 को, जब तीन जो है उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली थी। अब देखिए इनमें से कौन सा जो है यहाँ पर मिशन शुरू किया गया था, एक पहल शुरू किया गया था जिसमें बांस उत्पादों को प्रदर्शित करने के लिए राष्ट्रीय बांस मिशन और गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस की पहल है। तो green gold collection, green gold collection यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जिसके तहत बांस उत्पादों को प्रोत्साहित किया गया था। अब देखिए प्रथम ओलंपिक कांग्रेस का आयोजन, तो देखिए अठारह सौ छियानवे में सबसे पहला ओलंपिक हुआ था एथेंस में, तो लेकिन अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में ही प्रथम ओलंपिक कांग्रेस का आयोजन किया गया था पेरिस में। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। भारत के संविधान का अनुच्छेद छिहत्तर जो है, यानी कि अनुच्छेद जो है सेवेंटी सिक्स, आर्टिकल सेवेंटी सिक्स किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आपको भारत के महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में जो है बात की गई है आर्टिकल सेवेंटी सिक्स, भारत के महान्यायवादी। अब देखिए एक जोखिम पर प्रबंधन रणनीति है जो संबंधित परिसंपत्ति में विपरीत स्थिति लेकर निवेश में नुकसान की भरपाई करने के लिए नियोजित होता है, तो ऋण परिशोधन कहलाता है। ऋण परिशोधन, ये आपको दोस्तों ध्यान रख लेना है। तो देखिए पच्चीस क्वेश्चन यहाँ पर थे, पच्चीस क्वेश्चन को मैंने डिस्कस कर लिया है। इसी तरह से और सेट ही चलते रहेंगे, बस आप लोगों का सहयोग चाहिए, प्यार चाहिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए और वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।